डक्टर साब, अब तक मुझे शादी नहीं हुई लेकिन कभी-कभी कुछ महिलावं से मैदुन में भाग लिया हर बार सेखर पतन होती है मुझे संदे है कि मैं शादी के लिए उप्रिक्त हूँ या नहीं बता दीजिये सेखर पतन इसे को बता है प्रमिच्चूर एक इजाकलेशन जब पुरिष एक और से पाग लेता है एक-दो स्ट्रोक्स में बीर गिर जाता है आज है मिनिट में थीस सेकिंट्स में बीर गिरता है जब एक मिन्ट से कम समय में सिखर पतन हो जाता है उसको बोलते हैं सिखर पतन प्रिमिच्चुर इजाकुलेशन क्यों सिखर पतन क्या होता है उसका कान क्या है वह है एंग्जेटी कुछ पुर्शों में एक प्रकार का गभराट होता है एक प्रकार का संकुछ होता है एक प्र जर्व होता है, एंगेटी होता है, यह इन सब से बीर जल्दी गिर जाता है, यह तो psychological condition, वज कोई नियोरलाजिकल डिफ्रेंस नहीं, कुछ लोग समते हैं यह तो नियोरलाजिकल वीक्निस, लाएंगे तांतरियों का वीक्निस नहीं है, केवल एंगेटी डिजॉर्डर, उसके करने के लिए स्टापर स्टाट टेक्निक है एक कर सकते हैं उतना ही नहीं उनका मन को कंट्रोल करने के लिए और साइकलाजिकल ट्रीट्मेंट्स है वह जब से कहने से बहुत बहुत लोगों को जली ठीक हो जाएगा सिगरपतन के समस्या रहने पर भी बेज़ शादी कर सकते हैं कुछ पुर्ष शादी के पहले कुछ माइडाहों से पर संभव में भाग लेते हैं हर बार उनको आज ए मिनिट में वीर गिर जाता है हर बार बेज़ शादी में गर जाना कान है कि मुझे एक प्रकार का जूरलाज कल वीक्निस है, शेक्स वीक्निस है, इसलिए मैं रिपस्रीषय कर सकता हूँ, यहिरी मैं रिपस्ति tobacco, तो मैं वह वावृत मुझे नहीं रहे अैसा समझे, आज अकल काई प्रकार के दवा है घूली है, वो लेने से in समय समस्या को बहुत आसान से ठीक हो देते हैं दवा तो एससारे ड्रेक्स सेलेटरी अप्टेक में नोइटार्स विछ पेड़ एक ड्रग है यह डापॉक्षिन ट्रेबलेट्स सेक्षम भाग लेने के एक घंटे से तीर गंटे पाले लेना लेने से हर रोज ऐसे लेते रहना लेत लेने से कुछ दिन ऐसे लेने से वो समस्या ठीक हो जाएगा इसी प्रकार कुछ पुरिश होते हैं बे तो हर रोज अवरस से से शेक्षम भाग लेने से सिग्रपनस नहीं हो कि समस्या नहीं होती हर रोज बहने से सिग्रपनस नहीं होती क्योंकि उनका जो वीरी कोश्य है व इसलिए हर रोज बाने से वो सेगर प्रतन की समस्या नहीं रहेगी लेकिन ये का आज सेक्षों भाग लिया फिर एक अपते के बार सेक्षों पर रहा ऐसा कहने से बहुत गयाप होने से वह तो जल्ड़ी ठीग हो क्यों कि जब एक सेक्षों भाग लेते हैं तब क्या हुआ दो विराम बहुत लागी तो इसे सेक्ष ब्रेइन से दो स्टिमिलिश आते हैं वह स्टिमिलिशन से कब फुली वीर कोश भर पूर आता है वीर से वीर कोश जल्ड़ी स्टिमिलिश से जल्ड़ी वीर निकल जाता है इसलिए हर रोज सेक्षों भागने से दो बार तीन बार चार बार भाने से शेकरपात्र की समस्या नहीं रहेगे, कहीं रोग नहीं रहेगे इसले शेकरपात्र की समस्या होने पर भी ऐस शाजी कर सकते हैं, ये कोई प here noiological disease नहीं है डिफिक्न है, nervous weakness है, उसका युचाहे तो कुछ गोली तो है वो ले सकते हैं सबको ठीक हो जाएगा